हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे मुहूर्त ट्रेडिंग के बारे में और दोस्तों उसका टाइम क्या रहेगा और कितने आवर्स के लिए यहाँ पर मार्केट ओपन रहने वाला है वो भी आपको बताऊंगा। और ऐसे कौन से दो सनराइजिंग सेक्टर के स्टॉक है जो आपको फोकस में रखने चाहिए। देखिए, वो दो शेयर ही यहाँ पर हमें खरीदने ऐसी बात नहीं है, सेक्टर को समझना है आपको। जो भी कंपनी ठीक लगे उस सेक्टर की, आपके हिसाब से आप उससे रिलेटेड डिस्कस यहाँ पर कर कर फिर डिसीजन ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, एक अच्छे मौके पर ऐसे स्टॉक का सिलेक्शन लॉन्ग टर्म के लिए करना चाहिए जिसमें हम कॉन्फिडेंस के साथ लॉन्ग टर्म के लिए बने रहे और हमें एक वेल्थ जनरेट करने की उम्मीद उस स्टॉक से दिखाई दे। तो ऐसे ही कुछ स्टॉक यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। और आपको वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। और दोस्तों, आप सभी को शुभ दीपावली। इस अवसर पर आप ज़रूर अच्छे डिसीजन लीजिए और अच्छी तरीके से कुछ नया सीखने की और कुछ नया करने की कोशिश लगातार कीजिए। यहाँ पर दोस्तों आपको मुहूर्त ट्रेडिंग से रिलेटेड जो अपडेट है वो पहले बताता हूँ। फर्स्ट नवंबर 2024 को छः बजकर राइट यहाँ पर हम कह सकते हैं कि छः बजे से यहाँ पर दोस्तों मार्केट ओपन होगा और सात बजे यहाँ पर क्लोज हो जाएगा। यहाँ पर आप सभी टाइम देख सकते हैं, यानी कि एक नवंबर यानी कल की बात हो रही है। और आपको अभी जो सनराइजिंग सेक्टर है उससे रिलेटेड मैं बताने वाला हूँ। वो सेक्टर आपको तो अभी हम बताएंगे, बट दोस्तों उसके लिए सबसे बड़ी बात है कि गवर्नमेंट का उस सेक्टर पर फोकस है क्या, क्योंकि अगर गवर्नमेंट के योजना और गवर्नमेंट के जो भी यहाँ पर स्कीम वगैरह है और साथ ही गवर्नमेंट उस सेक्टर को कितना ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रही है वर्ल्ड लेवल पर भी और नेशनल लेवल पर भी कितना उस सेक्टर के लिए वो काम कर रहे हैं, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है दोस्तों। आपने देखा होगा डिक्सन टेक्नोलॉजी का शेयर ऐसे ही दो बार बीस बीस हज़ार के करीब जा नहीं रहा। क्यों जा रहा है? क्योंकि उसके लिए वो टाइम बहुत ज़बरदस्त रहा और गवर्नमेंट ने उस हिसाब से डिसीजन लिए। और वैसे ही बात मुझे दिखाई देती है इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड दोस्तों। पीएम जो यहाँ पर है दोस्तों, उन्होंने एक यहाँ स्कीम लॉन्च की और कौन सी है वो? पीएम ई बस सेवा। तो इस स्कीम के अंडर गवर्नमेंट यहाँ पर बहुत अच्छे से दोस्तों इस सेक्टर को फोकस में और रडार पर रख रही है। और इसका मतलब यहाँ पर इन्होंने सीधा सीधा कहा है कि ई बस इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड जो भी कंपनीज है उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त ये योजना है। और यूनियन कैबिनेट ने 3435 करोड़ दोस्तों पीएम ई बस सेवा को यहाँ पर हम कहेंगे बूस्ट करने के लिए ये फंड अलोकेट किया है। बहुत ही सुप्रीम लेवल की स्कीम है ऐसा हम कह सकते हैं। और ये देखिए देश के लिए भी और हम सभी इन्वेस्टर्स के लिए भी बहुत अच्छी बात है। अगर हम इलेक्ट्रिक बस के पूरे बिजनेस को देखें तो इस बिजनेस में बहुत ही बड़ा प्लेयर एक देखने को मिलता है। यहाँ पर है दोस्तों olectra greentech कंपनी। अब यहाँ पर दूसरे भी बहुत से जमुना ऑटो है और दोस्तों यहाँ पर अशोक लेलैंड है, बट यहाँ पर जो खासियत और जो स्ट्रेंथ मुझे दिखाई देती है वो olectra greentech के पास है, क्योंकि इनके पास ग्रीन हाइड्रोजन के भी यहाँ पर वर्क चल रहे हैं, इलेक्ट्रिक बस पे भी काम कर रहे हैं। बहुत अच्छे से कंपनी ने इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन के बिजनेस में भी अपने आप को इम्प्रूव करना स्टार्ट किया है। तो दोस्तों इस कंपनी को फोकस में रखना चाहिए। देखना एक बात इसके अंदर दिखाई देती है कि जब ये स्टॉक नहीं चलता है तो अच्छा खासा करेक्ट हो जाता है और एक बड़े करेक्शन के बाद में दोस्तों इस स्टॉक में आउटपुट भी वैसे मिलते हैं। तीस तीस चालीस चालीस परसेंट ज़रूर ये शेयर में गिरावट आती है, बट लॉन्ग टर्म में पैसा कमाने की क्षमता इस कंपनी में दिखाई दे रही है दोस्तों। और अभी ये एक सेक्टर हो गया। नेक्स्ट जो स्टॉक है देखिए e2e। अब ऐसा नहीं दोस्तों कि किसी आशीष कचोलिया जी जैसे बड़े निवेशक ने खरीदा या दूसरे किसी ने खरीदा बोलकर हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। मैंने इस स्टॉक को आशीष कचोलिया जी ने खरीदने से पहले ही एक वीडियो में कवर किया था और ख़ास कर कर क्यों किया था, क्योंकि मैंने इस कंपनी को जब स्टडी किया उसमें एक देखने को बात मिली कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड जो बिजनेस है ना, उसमें कंपनी बहुत अच्छा वर्क कर रही है। आप यहाँ पर पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, E2E network is a NSE listed AI focus hyperscale cloud platform offering advance cloud G P, GPU and comprehensive ecosystem of cloud technology design of, uh, for the development and deployment of AI applications. तो बहुत ही अच्छा बिजनेस नज़र आता है और अगर आप इस बिजनेस को पढ़ेंगे उतना ज़्यादा आपको समझ में आ जाएगा कि क्या-क्या खासियत है और ये कंपनी सॉल्यूशन कितने अच्छे प्रोवाइड करती है। देखिए दोस्तों, ब्लॉक स्टोरेज से रिलेटेड बहुत अच्छे बिजनेसेस की स्ट्रेंथ है इसके पास और इनके क्लाइंट कोई यहाँ पर छोटे-मोटे कंपनी नहीं है। इंडिया मार्ट जैसी कंपनी, नाइका दोस्तों, यहाँ पर कार्स 24, जोमेटो, जूम कार, ऐसे बड़े प्लेटफॉर्म्स और जो कंपनी स्टार्टअप वगैरह है वो इनके क्लाइंट है। पार्टनर भी देखिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ है, इंटेल के साथ है, ऐसे बहुत से अच्छे कंपनीज इनके क्लाइंट्स आपको दिखाई देंगे। और सबसे बढ़िया बात क्या है दोस्तों कि इसके क्वार्टरली रिजल्ट और ईयरली रिजल्ट बिल्कुल आप पिछले क्वार्टर को इस क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तो डबल इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगी। हर किसी क्वार्टर में कंपनी ने आपने आपको एक बढ़िया तरीके से दोस्तों यहाँ पर प्रेजेंट किया है और आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी देखेंगे तो कंपनी के पिछले काफ़ी समय से रिजल्ट बहुत बढ़िया तरीके से है। e2e network के कंपनी एआई सेक्टर के दोस्तों, मैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेक्टर के बारे में बात कर रहा हूँ। ये दो सेक्टर सनराइज वाले हैं, चाहे आप उसे आजू बाजू ऊपर नीचे सब तरफ से सोच कर देखिए ये सेक्टर में पोटेंशियल है या नहीं। तो मुझे लगता है कि आप समझ रहे हो। और अभी भी देखना यहाँ पर इस e2e network company में इंडिया के सक्सेसफुल इन्वेस्टर आशीष कचोलिया जी ने भी यहाँ पर इसमें फ्रेश एंट्री लिए दोस्तों, ये पढ़ सकते हैं। आशीष रमेश चंद्र चंद्रा कचोलिया 1.05 यहाँ पर आप पढ़ सकते हो। तो वैसे तो इसके अंदर दूसरे भी निवेश है, यहाँ पर डीआईएस ने भी पाँच सॉरी यहाँ पर चार साढ़े चार परसेंट के आसपास का स्टेक है। उसके बाद में एफ I S देखिए, एफ I S ने स्टेक बढ़ा दिया अच्छा खासा, वो भी यहाँ पर आपको नज़र आ जाएगा। इसलिए ऐसे स्टॉक को हमारा स्टडी करना काम बनता है। और एक प्लस आपको एक स्टॉक बताकर चले जाते हैं और क्लोज कर लेते हैं वीडियो को, जे एस डब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर। अगर कोई लॉन्ग टर्म से रिलेटेड मुहूर्त ट्रेडिंग पर कोई खास अच्छे शेयर को खरीदना चाहता है तो मुझे लगता है ये स्टॉक बहुत अच्छा है। अभी फ़िलहाल इसके अंदर और जितनी ग्रोथ होनी चाहिए और उतनी हो ही नहीं है दोस्तों। अभी भी देखिए ये कंपनी एक अच्छे लेवल पर भी है और अच्छी ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी इसके अंदर दिखाई देती है। अभी लास्ट डिसीजन आपके रहेंगे। थैंक यू सो मच दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब।